नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर आज के मेरे इस वीडियो में। तो दोस्तों, भास्कर के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आज एक खबर चली थी सरकारी बैंकों को लेकर, और उसी खबर को मुझे आपको समझाने के लिए ये वीडियो बनाना पड़ रहा है। उसमें एक पॉइंट था और उस पॉइंट को ही हम इस वीडियो के माध्यम से समझेंगे। तो चलिए देखते हैं क्या वो खबर है। वैसे वो खबर मैंने Telegram चैनल पे लगा दी है, आप जाके पूरी पढ़ सकते हैं। उस खबर में दोस्तों ये बताया जा रहा है कि सरकारी बैंकों में लगातार सरकारी जो कर्मचारी हैं उनकी संख्या घट रही है। ये खबर कुछ दिनों से सोशल मीडिया पर चली रही है और मैंने भी एक वीडियो आप लोगों के लिए बनाया था। मुद्दा ये नहीं है, सवाल ये नहीं है, इसमें एक पॉइंट है। इसमें एक पॉइंट है कि साहब सरकार जो अब कर्मचारियों को नियुक्त कर रही है उसमें आउटसोर्सिंग का सहारा ले रही है। जी हां दोस्तों, सरकार जो कर्मचारियों को नियुक्त कर रही है उसमें आउटसोर्सिंग का बहुत बड़ा सहारा लिया जा रहा है। अब कयास ये भी लगाए जा रहे हैं तो जो क्लरिकल पोस्ट थी वो भी आउटसोर्सिंग के द्वारा भरी जाएंगी। अब ये आउटसोर्सिंग के द्वारा क्लरिकल पोस्ट कैसे भरी जाएंगी, किसके माध्यम से एग्जाम होगा, सरकार के माध्यम से या एजेंसी के माध्यम से, ये अभी संशय का विषय है, इस पे स्थिति साफ नहीं है। मुद्दा यह है कि साहब सरकार यदि आने वाले समय में प्राइवेटाइजेशन टालती है और मर्जर करती है तो क्या मर्जर के साथ आउटसोर्सिंग का सहारा लेती है? ये एक बहुत महत्वपूर्ण सवाल है। देखिए दोस्तों, सरकार का अगर प्राइवेटाइजेशन का जो बात कह रही थी, प्राइवेटाइजेशन के दो कारण थे कि सरकार को प्राइवेटाइजेशन करना पड़ रहा है। अभी नहीं हुआ है लेकिन सरकार ने कहा है, और क्यों कहा है उसके मैं कारण बताता हूं। एक, सरकार जो खर्चे हैं, सरकारी जो खर्चे होते हैं ना, जो सैलरी के रूप में समझ लो या मेंटेनेंस मेंटेनेंस के रूप में समझ लो, किसी भी रूप में समझ लो, उसको कम करने पर लग चुकी है। किसी भी रूप में समझ लो आप, सरकारी खर्चों को कम किया जा रहा है। आर्मी में जो नियम लागू हुआ है चार साल का अग्निवीर का, वो क्या है? वो यही तो है। अगर इसको डीपली समझोगे तो आपको सारी स्थिति समझ में आ जाएगी। अग्निवीर की बात नहीं करते, अग्निवीर के क्या बेनिफिट है, क्या उसके साथ डिसएडवांटेज है, क्या एडवांटेज है, वो मैंने क्लास के साथ क्लास में आपके साथ डिस्कस कर लिया है। हम यहाँ बैंकों की बात कर रहे हैं तो बैंकों पे ही फोकस करेंगे। सरकार का मेन मकसद खर्चों को सीमित करना है, कम करना है।
इसीलिए सरकार प्राइवेटाइजेशन की ओर ध्यान दे रही है कि प्राइवेटाइजेशन हो जाए तो साहब सरकार के जो चुनिंदा बैंक है सिर्फ सरकार उन पे ही फोकस करे। जो सरकार खर्चे कर रही थी अब कई बैंकों पे वो साहब सीमित हो जाए, कम हो जाए। अब ये जो खर्चे हैं इन्हीं को बचाने के लिए सरकार आउटसोर्सिंग का सहारा भी ले सकती है। यानी कि देखो दोस्तों, मर्जर होगा ये तो कंफर्म हो जाएगा, इस पे तो मैं अड़िग हूं, आज भी हूं और कल भी था। लेकिन मर्जर के साथ अगर सरकार अपने खर्चों में कमी या कटौती लाती है, सरकार ये चाहती है कि आने वाले समय में अगर नियुक्तियां हों बैंकों में तो आउटसोर्सिंग के द्वारा ज्यादा हों, इससे फायदा है सरकार को, फायदा है जी। आउटसोर्सिंग के द्वारा सरकार को फायदा रहता है। एक गवर्नमेंट सर्वेंट जो परमानेंट होते हैं उनकी सैलरी और एक आउटसोर्सिंग के माध्यम से जो कर्मचारी आते हैं उनकी सैलरी में काफी जमीन आसमान का अंतर होता है, आप अच्छी तरह जानते हैं। तो इसी चीज को समझते हुए सरकार आउटसोर्सिंग पर ज्यादा फोकस कर रही है। यानी कि अगर सरकार सभी बैंकों का मर्जर कर देती है, निजीकरण ना भी करे, तो साहब सरकार आउटसोर्सिंग का क्या सहारा ले सकती है? ये एक मुद्दे का सवाल है और ये एक बड़ा सवाल है, इसी पर मैं पढ़ाई करूंगा। क्या सरकार आउटसोर्सिंग का पूरी अच्छी तरह सहारा ले सकती है? यानी कि अब क्लरिकल की जो बातें चल रही हैं कि क्लरिकल की पोस्ट भी आउटसोर्सिंग के द्वारा भरी जाएगी, मुझे नहीं लगता कि ये साहब संभव हो पाएगा। क्लरिकल में अगर सरकार एग्जाम ही एजेंसी को दे देगी, भाई आप ही एग्जाम कंडक्ट कराइए, आप ही साहब नियुक्ति करिए, कितने साल की हो, कैसे हो, कैसे नहीं हो, जो अब तक सरकार कर रही थी वो एजेंसी करेगी, सिंपल सी बात है। लेकिन इसमें बहुत साहब डिसएडवांटेज है, ऐसा नहीं है कि ये बहुत सीधा रास्ता है, इसके बहुत डिसएडवांटेज है। जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं उनका क्या होगा, जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं उनका क्या होगा, उनको किस आधार पर नियुक्ति सरकार देगी, अभी ये सब संशय का विषय। ये तो सिर्फ एकमात्र खबर चली है भास्कर के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में कि सरकार, अभी तक तो क्या होता था कि जो ग्रुप डी के कर्मचारी थे मेनली वो लोग आउटसोर्सिंग के द्वारा से आते थे, जैसे सिक्योरिटी गार्ड हो गया और भी कई लोग ग्रुप डी के जो कर्मचारी थे। लेकिन अब क्लरिकल का मुद्दा इसमें आ गया, इसीलिए ये वीडियो बनाना पड़ा। भाई क्लेरिकल का कैसे होगा, आज तक तो ऐसा संभव हुआ नहीं। आज तक तो भाई एक एग्जाम होता था सरकार के द्वारा और फिर बच्चे तैयारी करते थे और जो पास होता था वो उसी के आधार पर नियुक्ति पाता था। लेकिन अब क्लरिकल में भी एजेंसी आउटसोर्सिंग का अगर सहारा लेती है तो उसका रूप प्रारूप क्या होगा, यही समझने वाली बात है और इसको ही समझना पड़ेगा। इसीलिए मैंने इसको समझने के लिए कुछ चीजें अभी एकत्र की हैं और वो उन चीजों को एकत्र करके समझ के पढ़ के मैं आपके लिए एक वीडियो बनाऊंगा सैटरडे को।
तो सैटरडे की वीडियो होगी, डिटेल वीडियो, तो खबर आई और मैंने आपके लिए वीडियो बना दिया। तो इसका निचोड़ और यही निकलता है कि अगर सरकार सभी बैंकों का मर्जर करती है, यानी कि आने वाले समय में अगर सरकार निजीकरण नहीं करती, मर्ज करती है, तो उसमें आउटसोर्सिंग का एक बहुत बड़ा सहारा ले सकती है। बस यही एक मुद्दा था, इसी को ही समझना है, इसी को ही जानना है और इसके क्या एडवांटेज है, क्या डिसएडवांटेज है, उन्हीं चीजों को समझाने के लिए एक वीडियो भी आपके लिए मैं सैटरडे को लेके आऊंगा। तो इंतजार कीजिए सैटरडे का, फुर्सत होगी, सब छुट्टी होगी, बनाएंगे एक वीडियो और उसको समझेंगे कि आउटसोर्सिंग क्लरिकल में किस तरह होगा। ये एक साहब गहन अध्ययन का विषय है। तो चलिए आज का वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ होगी मुलाकात, तब तक इंतजार। फाइनली नमस्कार।